Namskar Dosto, स्वागत है आप सबका आपके अपने यूट्यूब चैनल Exam Tablet में। दोस्तों, इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन लिमिटेड के द्वारा जीएनएम कोर्स में एडमिशन के लिए यहाँ पे ऑफिशियल नोटिफिकेशन निकल चुका है 2022 में जीएनएम कोर्स में एडमिशन के लिए। देखिए, इस वीडियो में हम लोग जानेंगे कि इसमें अप्लाई करने के लिए आपकी एलिजिबिलिटी क्या-क्या होनी चाहिए और साथ ही हम लोग ये देखेंगे कि इसमें अप्लाई करने का जो लास्ट डेट है वो कितना है और इसमें सिलेक्शन प्रोसीड्यूर क्या है। और देखिए, अगर आप इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन लिमिटेड से अगर आप जीएनएम का कोर्स करते हैं तो इसके क्या-क्या फ़ायदे हैं, तो ये सारी चीज़ें अभी हम लोग इस वीडियो में देखेंगे। तो देखिए, यहाँ पे जो आपको जीएनएम में यहाँ पे सीटें हैं, तो टोटल जो यहाँ पे सीट है ये थर्टी सीट्स हैं। और उसके बाद देखिए जो रिजर्वेशन है यहाँ पे किस तरह से है, अनरिजर्व्ड कैटेगरी के लिए मतलब जनरल कैटेगरी के कैंडिडेट्स के लिए यहाँ पे टोटल फोर्टीन यहाँ पे सीट है। और उसके बाद देखिए ईडब्ल्यूएस से जो कैंडिडेट्स बिलोंग करते हैं उनके लिए तीन सीटें हैं और एससी कैटेगरी के लिए यहाँ पे दो सीटें हैं और एसटी कैटेगरी के लिए तीन सीटें और ओबीसी जो नॉन क्रीमी लेयर से बिलोंग करते हैं वैसे कैंडिडेट्स के लिए यहाँ पे टोटल आठ सीटें रिजर्व्ड हैं। देखिए, यहाँ पे जो आपका कोर्स है ये आपका तीन साल का कोर्स है और इसमें जो आपका एडमिशन होगा ये एडमिशन कहाँ पे होगा, Assam oil school of nursing में होगा, जो कि देखिए यहाँ पे इंडियन नर्सिंग काउंसिल से रिकॉग्नाइज्ड है और साथ ही रजिस्टर्ड भी है। और उसके बाद देखिए जो आपका मिनिमम एजुकेशनल क्वालिफिकेशन होना चाहिए इसमें अप्लाई करने के लिए, तो आपको टेन प्लस टू पास होना चाहिए। अगर आप फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी से अगर आपने पास किया है तो आपको प्रीफर दिया जाएगा। फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी और साथ ही इंग्लिश में आपको एग्रीगेट जो मार्क्स होने चाहिए ये मिनिमम फोर्टी परसेंट होने चाहिए। और अगर आपने आर्ट्स से भी आपने टेन प्लस टू किया है तो भी आप इसमें अप्लाई कर पाएंगे, लेकिन यहाँ पे जो आपको एग्रीगेट मार्क्स होने चाहिए वो कितने होने चाहिए, ये फोर्टी परसेंट होने चाहिए। साथ ही देखिए अगर आपने ten plus two vocational course किया है ए एन एम में तो भी इसमें आपको फोर्टी परसेंट मिनिमम मार्क्स होने चाहिए। और साथ ही आपका जो वोकेशनल कोर्स है ए एन एम का, ये आपको इंडियन नर्सिंग काउंसिल से रजिस्टर्ड होना चाहिए। और उसके बाद देखिए यहाँ पे जो आपका एज लिमिट है, एज लिमिट क्या है, तो देखिए आपको मिनिमम कितना होना चाहिए, सेवनटीन इयर्स होना चाहिए और मैक्सिमम आपका ट्वेंटी फोर इयर्स होना चाहिए। और ये जो आपका एज है ये कब काउंट किया जाएगा, ये जो आपको एज है ये काउंट किया जाएगा तीस सितंबर दो हज़ार बाईस को। इसी डेट को आपको ये मिनिमम कितना होना चाहिए, सेवनटीन इयर्स होना चाहिए और मैक्सिमम कितना, ट्वेंटी फोर इयर्स होना चाहिए। और देखिए यहाँ पे एज का रिलैक्सेशन भी है, जो बच्चे जो कैंडिडेट्स एससी और एसटी कैटेगरी से बिलोंग करते हैं उनके लिए यहाँ पे जो एज लिमिट में रिलैक्सेशन दिया गया है फाइव इयर्स का दिया गया है। और जो कैंडिडेट्स यहाँ पे ओबीसी नॉन क्रीमी लेयर से बिलोंग करते हैं उनको यहाँ पे जो छूट दिया गया है, रिलैक्सेशन दिया गया है एज लिमिट में, ये तीन साल की छूट यहाँ पे दी गई है। और देखिए उसके बाद अगर आपका यहाँ पे सिलेक्शन प्रोसेस की बात करें तो आपका यहाँ पे सिलेक्शन प्रोसेस कैसे है, देखिए आपको यहाँ पे रिटन टेस्ट होगा, मतलब ओ एम आर बेस्ड यहाँ पे आपका एग्जामिनेशन होगा यहाँ पे। और यहाँ पे टोटल जो आपको क्वेश्चंस रहेंगे ये यहाँ पे नहीं दिया गया है, तो यहाँ पे आपको टोटल जो टाइम रहेगा ये कितना रहेगा, एक सौ बीस मिनट यहाँ पे यहाँ पे दिया जाएगा आपको टाइम, और हो सकता है कि इसमें हंड्रेड क्वेश्चंस रहें। और उसके बाद देखिए यहाँ पे आपको एंट्रेंस एग्ज़ाम जो आपका हो रहा है, मतलब जो रिटन टेस्ट हो रहा है, ये आपको कहाँ होगा और कितने बजे होगा और ये सारी चीज़ें आपको एडमिट कार्ड में यहाँ पे दिया रहेगा। देखिए यहाँ पे आपको रिटन टेस्ट में मिनिमम आपको कितना फोर्टी परसेंट आपको मार्क्स लाने ही पड़ेंगे, तभी आपका यहाँ पे एडमिशन होगा। अगर फोर्टी परसेंट से अगर मार्क्स आप कम लाते हैं तो यहाँ पे आपको रिटन टेस्ट में तो आपका एडमिशन नहीं होगा, ठीक है। और उसके बाद देखिए यहाँ पे आपका रैंक भी बनेगा। ये नहीं कि आपने फोर्टी परसेंट मार्क्स आपने ले आया है तो इस बात की गारंटी नहीं है कि आपका एडमिशन हो जाएगा। तो यहाँ भी आपका मेरिट लिस्ट बनेगा, रैंक वाइज यहाँ पे आपको सीटें मिलेंगी। और उसके बाद देखिए यहाँ पे आपको अप्लाई कैसे करना है, तो देखिए यहाँ पे आपको एक लिंक दिया गया है H T T P S double slash A O C N admission dot I N slash. तो इसमें जाकर आप इसका ऑनलाइन जो एप्लीकेशन फॉर्म फिलअप है ये आप कर सकते हैं। और देखिए जब आप ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म फिलअप करेंगे तो यहाँ पे आपको आ, कुछ डॉक्यूमेंट्स स्कैन करके आपको अपलोड करने पड़ेंगे। तो कौन-कौन से ऐसे डॉक्यूमेंट्स हैं, तो यहाँ पे देखिए ये सारी चीज़ें लिस्ट में दिया गया है। देखिए टेंथ का आपका जो टेंथ का पासिंग या फिर मेट्रिकुलेशन का जो सर्टिफिकेट है ये आपको लगेगा। और उसके बाद देखिए अगर आप एससी या फिर एसटी या फिर ओबीसी नॉन क्रीमी लेयर या फिर आप डिसेबिलिटी या फिर ईडब्ल्यूएस कैटेगरी, किसी भी कैटेगरी से अगर आप बिलोंग करते हैं तो आपको यहाँ पे सर्टिफिकेट स्कैन करके आपको अपलोड करना पड़ेगा। और देखिए यहाँ पे आपका जो यहाँ पे टेंथ क्लास का जो आपका मार्कशीट है और ट्वेल्थ का जो आपको मार्कशीट है और सर्टिफिकेट है, तो ये सारी चीज़ें यहाँ पे आपको अपलोड करना पड़ेगा स्कैन करके। और देखिए यहाँ पे आपको इनकम सर्टिफिकेट भी लगेगा, देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है। उसके बाद देखिए कि आपका जो सीजीपीए अगर मार्कशीट में है उस सिस्टम से अगर आपका मार्क्स दिया गया है तो यहाँ पे आपको कन्वर्सन सर्टिफिकेट भी लगेगा। और जो इनकम सर्टिफिकेट आपको लगेगा ये 2021-22 फाइनेंशियल ईयर का लगेगा, जो कि आपका 1 अप्रैल 2022 के बाद ही इशू किया गया हो, तो वही इनकम सर्टिफिकेट को यहाँ पे ये लोग मानेंगे। देखिए यहाँ पे जो आपको इनकम सर्टिफिकेट लगेगा, ये इनकम सर्टिफिकेट आपका जो यहाँ पे देखिए लिखा हुआ है कि सर्किल रेवेन्यू इंस्पेक्टर के रैंक के नीचे का नहीं होना चाहिए, ठीक है। इनकम सर्टिफिकेट जो आपको जारी करेगा ये कम से कम आपका सर्किल रेवेन्यू इंस्पेक्टर के रैंक का होना चाहिए। और देखिए यहाँ पे जो आपका फाइनल मेरिट लिस्ट बनेगा, देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है, तो फाइनल जो मेरिट लिस्ट आपका बनेगा ये आपका जो रिटन एग्जामिनेशन है और साथ ही जो आपका इनकम सर्टिफिकेट है इसमें जो वेटेज आपको मार्क्स दिए जाएंगे इनकम सर्टिफिकेट पे, तो इसके आधार पे ही रिटन एग्जामिनेशन और जो आपका इनकम सर्टिफिकेट है इसमें आपको जो मार्क्स दिए जाएंगे तो इसके आधार पर ही आपका फाइनल मेरिट लिस्ट बनेगा। देखिए यहाँ पे जो कैंडिडेट्स जो पुअर फैमिली से बिलोंग करते हैं या फिर बोलिए तो फाइनेंशियली जो वीकर सेक्शन सोसाइटी के से बिलोंग करते हैं तो यहाँ पे उनको प्रेफरेंस दिया जाएगा। मान लीजिए आपका भी जो मार्क्स है ये 80 है और जो एक कैंडिडेट हैं जो फाइनेंशियली जो वीकर सेक्शन से बिलोंग करते हैं, इनकम उनका जो फैमिली का है वो कम है, उनका भी मार्क्स 80 है, तो देखिए इनका यहाँ पे फाइनल मेरिट लिस्ट में इनका नाम यहाँ पे ऊपर होगा, ठीक है। और देखिए यहाँ पे जो आपको ट्रेनिंग के दौरान यानी जब आप जीएनएम कोर्स का यहाँ पे स्टडी करिएगा तो यहाँ पे आपको स्टाइपेंड भी मिलेगा। और देखिए स्टाइपेंड आपको फर्स्ट ईयर में जो दिया जाएगा ये दो हज़ार पाँच सौ रुपये दिया जाएगा और सेकेंड ईयर में यहाँ पे दो हज़ार सात सौ रुपये और थर्ड ईयर में आपको यहाँ पे जो मिलेगा ये आपको दो हज़ार नौ सौ रुपये यहाँ पे आपको स्टाइपेंड मिलेगा। और उसके बाद भी देखिए यहाँ पे आपको क्या-क्या और भी बेनिफिट्स हैं। तो देखिए यहाँ पे आपको हॉस्टल जो रहेगा ये आपको फ्री रहेगा, कोई यहाँ पे चार्ज नहीं देना पड़ेगा। और देखिए ये जो फैसिलिटीज़ है ये कुछ ही कैंडिडेट्स को मिलेगा। देखिए selected candidates will be required to stay in the nursing college hostel only. तो ये सारी चीज़ें हैं यहाँ पे। और देखिए यहाँ पे क्या है कि जब आप पास आउट हो जाएंगे यहाँ से तो आपको मिनिमम देखिए एक साल का पीरियड में यहाँ पे आपको वर्क करना पड़ेगा। कहाँ पे आपको असम ऑयल डिवीज़न जो हॉस्पिटल है वहाँ पे आपको काम करना पड़ेगा। या फिर देखिए अगर एक साल से ये लोग ज़्यादा भी अगर बढ़ाते हैं तो आपको दो साल यहाँ पे काम करना पड़ेगा मिनिमम। ये आपका जॉब वहाँ पे नहीं होगा, ये आपका वहाँ पे इंटर्न होगा, ठीक है, इंटर्नशिप इसको बोलते हैं। तो यहाँ पे अगर आप असम जो यहाँ पे आपका ऑयल डिवीज़न हॉस्पिटल है यहाँ पे आपको अगर इंटर्नशिप करने का मौका मिलता है तो यहाँ पे आपको पर मंथ पंद्रह हज़ार दो सौ पचास रुपये आपको सैलरी के रूप में यहाँ पे मिलेगा, ठीक है। और उसके जो आप वर्क करेंगे उसके अगेंस्ट में आपको ये इतना पेमेंट आपको मिलेगा। और उसके बाद देखिए अगर कहीं दूसरा जगह आपको अगर शिफ्ट किया जाता है या फिर आपको वहाँ पे वर्क दिया जाता है या फिर इंटर्नशिप दिया जाता है तो एक्स्ट्रा आपको कितना मिलेगा, एक हज़ार रुपये पर मंथ आपको एक्स्ट्रा मिलेगा। मतलब पंद्रह हज़ार दो सौ पचास रुपये में आपको एक हज़ार जोड़ दीजिए, मतलब एक हज़ार सोलह हज़ार दो सौ पचास रुपये आपको क्या मिलेंगे। अगर आपका असम ऑयल जो डिविजनल हॉस्पिटल है वहाँ पे आपको नहीं मिलके अगर इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन जो लिमिटेड है इसके किसी अदर हॉस्पिटल में अगर आपको इंटर्नशिप के लिए भेजा जाता है तो आपको कितना मिलेगा, सोलह हज़ार दो सौ पचास रुपये आपको मिलेगा। और अगर आप असम जो आपका ऑयल डिवीज़न हॉस्पिटल है इसमें अगर आपको मिलता है इंटर्नशिप का मौका तो यहाँ पे आपको पंद्रह हज़ार दो सौ पचास रुपये मिलेंगे। और उसके बाद देखिए यहाँ पे इम्पॉर्टेंट डेट्स की बात कर लेते हैं। तो देखिए आपका जो फॉर्म फिलअप यहाँ पे स्टार्ट हो चुका है इसके ऑनलाइन पोर्टल पे, तो आप 10 अक्टूबर 2022 से यानी आज से आप इसमें अप्लाई कर पाएंगे। और देखिए इसका जो लास्ट डेट है यहाँ पे ऑनलाइन एप्लीकेशन का रिसिप्ट का, देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है 30 अक्टूबर 2022 शाम के यहाँ पे देखिए 5 बजे। और देखिए आपका जो रिटन टेस्ट होगा टेंटेटिवली यहाँ पे दिया गया है, मतलब अभी एकदम फिक्स नहीं हुआ है। रिटन टेस्ट आपका जो होगा, होने का जो संभावना है, ये कब होगा, ये आपका 13 नवंबर 2022 को होगा। और उसके बाद देखिए आपका जो रिज़ल्ट आएगा ये आपको यहाँ पे ये लोग 17 नवंबर 2022 को दे देंगे। और उसके बाद देखिए आपका जो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा ये आपका 21 नवंबर 2022 को हो जाएगा। फिर आपका जो मेडिकल एग्जामिनेशन होगा ये आपका 21 नवंबर 2022 से लेकर 22 नवंबर 2022 तक होगा। और उसके बाद फिर जो आपका एडमिशन हो जाएगा ये आपको 28 नवंबर 2022 को आपका फाइनल एडमिशन हो जाएगा। और एक चीज़ देखिए, यहाँ पे सिर्फ जो अनमेरिड फीमेल्स हैं वही इसमें अप्लाई कर पाएंगे। देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है कि आपको देखिए ओनली अनमेरिड फीमेल कैंडिडेट्स यहाँ पे अप्लाई कर पाएंगे। दोस्तों वीडियो का अंत तक देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। और वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, और अगर आप हमारे इस चैनल में नए व्यूअर हैं तो हमारे इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी प्रेस कर लें ताकि आपको नर्सिंग से रिलेटेड सारी इन्फॉर्मेशन आपको मिल पाए।